गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये वीडियो class 6 के लिए है और हम पढ़ रहे हैं ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में हमारा फोर्थ चैप्टर चल रहा है motion of the earth. Chapter हमारा, अ, कंप्लीट हो चुका है रीडिंग लास्ट वीडियो के अंदर। आज हम करने वाले हैं क्वेश्चन आंसर। अ, तो सबसे पहले हम करने वाले हैं tick the correct option. First question है the movement of the earth on its axis is known as. पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना क्या कहलाता है? एक्सिस पर घूमना रोटेशन कहलाता है। तो आंसर टिक करेंगे आप सेकंड रोटेशन। सेकंड क्वेश्चन है, हाँ, the early part of the day is called. सुबह का जो समय जो होता है उसे क्या कहा जाता है? मतलब सुबह, अ, सूर्य, सूर्य उदय से जो समय जो होता है शुरू होता है उससे पहले का जो समय होता है उसे क्या कहते हैं? डॉन। फिर है डस्क, डॉन या मॉर्निंग, तो dawn. The earth rotate from, जो अर्थ जो है वो किस तरफ रोटेट करती है? West to east. Okay, then next है the sun rays fall directly on the tropic of Cancer. Tropic of Cancer पर सन रेज जो है वो किस दिन, कौन सी डेट को डायरेक्टली उस पर पड़ती है, रेज गिरती है, तो वो है ट्वेंटी फर्स्ट जून। ठीक है, question number E, equinox means क्या होता है? इक्विनॉक्स मीन्स होता है इक्वल डे एंड नाइट, है ना। इक्विनॉक्स मीन्स क्या होता है? इक्वल डे और नाइट, दिन और रात का बराबर होना क्या कहलाता है? इक्विनॉक्स कहलाता है। और इक्विनॉक्स जो होता है वो साल में दो बार होता है। ये मैंने आपको पढ़ाया था लास्ट वीडियो में, अगर आपने ध्यान से पढ़ा हो तो आपको समझ में आ जाएगा। इक्विनॉक्स मीन्स, अ, इक्विनॉक्स साल में दो बार होता है, ये मैंने आपको समझाया था। अ, स्प्रिंग इक्विनॉक्स और ऑटम इक्विनॉक्स। और इस समय ऐसा होता है कि जो इक्वेटर पर जो सूर्य जो है इक्वेटर को दो बार पार करता है, एक बार वो नॉर्थ की तरफ जाता है और एक तरफ, एक बार वो साउथ की तरफ आता है, है ना। तो ये जो दो दिन जो ऐसे होते हैं वो क्या होता है, उसे स्प्रिंग इक्विनॉक्स और ऑटम इक्विनॉक्स कहा जाता है। और इक्विनॉक्स मीन्स क्या होता है? इक्वल डे और नाइट्स होते हैं। ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को और एक होता है ट्वेंटी थर्ड सितंबर को। ये दो दिन जो होते हैं वो साल के दिन, और उस दिन ऐसा इंपोर्टेंट होता है कि दिन और रात जो होता है वो इक्वल होते हैं। Then fill in the blank. The movement of the earth on its elliptical orbit around the sun is known as. जो पृथ्वी का जो है वो, अ, सन के अराउंड करना, ऑर्बिट करना क्या कहलाता है? रिवॉल्यूशन। ठीक है, पृथ्वी अगर अपने अक्ष पर घूम रही है तो रोटेशन, और अगर वो सन के अराउंड घूम रही है, ऑर्बिट कर रही है तो वो revolution.
देन सेकंड है, second fill up, the dash causes day and night. दिन और रात किसकी वजह से होते हैं? रोटेशन की वजह से होते हैं। तो आंसर क्या आएगा आपका? रोटेशन। ठीक है। The earth axis is inclined at an angle of, जो पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी झुकी हुई है? 66 and half degree. Then the circular line that separate night from day is called the circle of illumination. क्या होता है जब दिन और रात, जो डे, डे और नाइट, सर्कुलर ऑफ इल्यूमिनेशन हमने पढ़ा है कि डे और नाइट जिसमें अर्थ पर आधे पार्ट पर क्या होता है, दिन होता है और आधे पार्ट पर रात होती है। तो इसका जो, जो ये लाइन जो होती है उसे क्या कहा जाता है? सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन कहा जाता है। On twenty first June the rays of the sun fall directly on the Tropic of Cancer. Twenty first June को सूर्य की किरणें डायरेक्टली कहाँ गिरती हैं? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर। तो नोट कर लो इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, state whether the following statements are true और फॉल्स। आपको सही और गलत पर आपको निशान लगाना है कि सही क्या है, ट्रू अगर सही है तो ट्रू और गलत है तो फॉल्स लिखना आपको। फर्स्ट है, days and nights are cause due to the revolution of the earth. क्या दिन और रात रिवोल्यूशन की वजह से होते हैं? नो, रोटेशन की वजह से होता है। तो आपका आंसर होगा false. The places near the equator have longer duration of dawn. क्या इक्वेटर के आसपास जो है उसका समय जो है आ, वो उसमें डॉन का जो समय, जो सुबह का जो समय जो होता है वो लंबा होता है। तो हाँ ट्रू, क्योंकि ज्यादा समय तक यहाँ पर क्या रहती है, रोशनी रहती है ना, इसलिए। The sun is the sources of the heat and light for the earth. जो सन जो है वो आ, किसका सोर्सेज है? हीट और लाइट का। किसके लिए? अर्थ के लिए। तो पृथ्वी के लिए सूर्य जो है वो तापमान और रोशनी का क्या है? स्रोत है। तो हाँ है, है ना, रोशनी किससे मिल रही है, एनर्जी किससे मिल रही है, टेम्परेचर जो है वो के लिए हम किसका, किसकी वजह से हमारा बढ़ता है, मतलब किस वजह से हमारा सही रहता है ना, ये ना तो ज्यादा गर्मी रहती ना धूप रहती है ना, मतलब और सही रहता, मतलब एकदम से रोशनी भी मिलती है हमें, एनर्जी भी मिलती है, हीटिंग भी मिल रही है, तो वो सन की वजह से मिलती है, तो true. Then D A, the mean distance from the earth to the sun is about 94 million miles. क्या सूर्य और पृथ्वी की जो बीच की जो दूरी है वो 94 मिलियन माइल्स है? फॉल्स, नहीं है। Away from the equator the days are longer. जो इक्वेटर से जो थोड़े थोड़े दूरी पर जो दिन जो है वो लंबे होते हैं, तो ट्रू। हम्म। फिर है मैच द फॉलोइंग।
On twenty first March and twenty third September the days and nights are क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। अभी हम मैंने आपको समझाया था, अभी फिलअप ये ऊपर समझा रही थी, मैच द फॉलोइंग एमसीक्यू समझाए थे जब, तो इस इक्वल होते हैं कब? ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को और ट्वेंटी थर्ड सितंबर को। The change of season is due to, season किसकी वजह से बदलते हैं? रिवॉल्यूशन की वजह से, है ना, और डे नाइट रोटेशन की वजह से। The path of revolution of the earth orbit, earth around the sun is earth orbit, है ना, पृथ्वी की कक्ष कहलाता है वो। फिर है period of diffuse light before sunrise, क्या कहलाएगा? डॉन कहलाएगा। ठीक है, सूर्य उदय से पहले का जो हल्की हल्की जो रोशनी जो होती है ना, उसे क्या कहते हैं? डॉन कहते हैं। And the period of diffuse light after sunset, और सनसेट के बाद में जो हल्की जो रोशनी जो रहती रहती है ना, तो उसे क्या कहते हैं? डस्क बोला जाता है। तो इसको नोट कर लो इसको। थैंक यू, आज हम इतना ही करने वाले हैं।